After spiritual awakening health issues. नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम है उर्वशी जोशी और ये है मेरा channel triple three Highpriestess. दोस्तों, ये मेरा पार्ट टू वीडियो है Spiritual अवेकनिंग के बाद होने वाले हेल्थ इश्यूज़ को लेके। पार्ट वन वीडियो मैंने अभी दो दिन पहले शेयर किया है, ट्वेंटी मिनट्स का वो वीडियो है और अगर आपने नहीं देखा है तो description box and comment box में मैंने पिन कर दिया है, आप ज़रूर देखें। उसमें मैंने ऐसी चीज़ के बारे में बात की है जिसे आफ्टर Spiritual अवेकनिंग बहुत से लोग, ज़्यादातर लोग उस तरफ फोकस ही नहीं करते, ध्यान ही नहीं देते। फोर डी में आके जो भी स्पिरिचुअल एक्सपीरियंसेस हो रहे होते हैं पर्सन को, इस आध्यात्मिक दुनिया में जो वो एंटर करते हैं, जहाँ पर बड़ी सारी चीज़ें उनको हो रही होती हैं, बहुत ज़्यादा सपने आने लगते हैं, ड्रीम्स के थ्रू बहुत ज़्यादा गाइडेंस मिलने लगती हैं, विजन्स आते हैं। इसके अलावा जो है कई बार जो वो सोच रहे होते हैं अचानक से वो चीज़ें हो जाती हैं और इतनी चीज़ें पर्सन को हैरान कर रही होती हैं कि ये क्या हो रहा है, ये क्या चल रहा है। एस्ट्रल ट्रैवल या फिर मेडिटेशन में जो है बहुत ज़्यादा बॉडी के अंदर झंझनाहट होना, बहुत बहुत सारी चीज़ें पर्सन जो है एक्सपीरियंस कर रहा होता है, कर रही होती है। और कहीं ना कहीं स्पिरिचुअल प्रैक्टिस या जो भी लोग आध्यात्मिक बातें कर रहे होते हैं उन लोगों का प्रभाव बहुत ज़्यादा माइंड के ऊपर पड़ने लगता है और कहीं ना कहीं माइंड को फिर ऐसा लगने लगता है कि ये जिस भी स्थिति में हम हैं, जो भी परेशानी हमारी है या जिस भी पीड़ा में हम हैं, सिर्फ़ और सिर्फ ये सारी स्पिरिचुअल प्रैक्टिस करके या स्पिरिचुअल लोगों को सुन के, इनको फॉलो करके या ये जो बता रहे हैं, जो भी कोर्स बेच रहे हैं, जो भी चीज़ें कर रहे हैं, इन्हीं सब चीज़ों को करके ही हम वापस बैक टू लाइफ हो पाएंगे या अपने जीवन में आगे बढ़ पाएंगे, आध्यात्मिक यात्रा में आगे प्रोग्रेस कर पाएंगे। तो ये बड़ा स्ट्रॉन्ग बिलीव जो है बनने लगता है। बहुत से लोगों को लगता है कि चाहे वो कितने भी वीक पड़ रहे हैं, कमज़ोर पड़ रहे हैं, बहुत बुरी हालत हो रखी है, लेकिन उनको लगता है कि डॉक्टर या साइकोलॉजिस्ट क्या करेगा इन सब चीज़ों में, ये जो गुरु बता रहे हैं या फिर ये जो स्पिरिचुअल कंटेंट बना रहे हैं, इन्हीं से हेल्प लेनी चाहिए, इन्हीं की तरफ जाना चाहिए, हीलिंग करनी चाहिए, मेडिटेशन करना चाहिए, चक्रास करने चाहिए, अफर्मेशंस, जपास, पूजा, इन्हीं से सिर्फ जो है कल्याण होगा, इन्हीं से मदद हो पाएगी। और अपने इस विश्वास के साथ, अपनी ख़राब हेल्थ के साथ, अपनी ख़राब मेंटल हेल्थ के साथ कई सारे लोग सिर्फ इन्हीं लोगों की तरफ भागते रहते हैं, ठीक है, इन्हीं इसी तरफ भागते रहते हैं, गुरुओं के पास यही सब कोर्सेज लेते रहते हैं, मेडिटेशंस करते रहते हैं और कई लोग झाड़ फूक वालों के पास जाने लगते हैं, तांत्रिकों के पास जाने लगते हैं, क्योंकि जो भी गड़बड़ उनकी लाइफ में हो रही है या जो भी उनको अनुभव हो रहे हैं, उन सब चीज़ों में वो इतना फंस जाते हैं। और चाहे कितना पढ़ा लिखा इंसान ही क्यों ना हो, मेरे पास बहुत लोग आए, सी ए, डॉक्टर्स, वाइस प्रेसिडेंट, मैंने देखा कि इतने पढ़े लिखे लोग थे लेकिन जो भी अजीब चीज़ें उनके साथ हो रही थी या जो भी अनुभव उनको हो रहे थे, उनके दिमाग में एक बार भी मैंने देखा कि ये नहीं आता था कि उन्हें डॉक्टर के पास भी जाना चाहिए या उन्हें कोई मेडिकल हेल्प लेनी चाहिए या किसी साइकोलॉजिस्ट से बात करना चाहिए। 95 परसेंट केसेस में मैंने देखा कि नहीं, उनको लग रहा था कि वो किसी आश्रम में जाएँगे या किसी तांत्रिक के पास जाएँगे या झाड़ फूक कराएँगे या हीलिंग कराएँगे, मेडिटेशन करेंगे, सिर्फ और सिर्फ इसी से कल्याण होगा, सिर्फ इसी से, इसी मतलब ये सब करके ही रास्ता निकलेगा। अब इतने कमज़ोर स्थिति में जहाँ पर कि मन की स्थिति और हेल्थ भी जो है सही नहीं है, लो वाइब्रेशनल स्टेट है, ऐसी स्थिति में कई लोग जब गए हैं कई लोगों की तरफ, अब जैसे हर फील्ड में अच्छे लोग होते हैं और बहुत बुरे लोग भी होते हैं, करप्ट लोग भी होते हैं, फ्रॉड्स भी होते हैं, वैसे ही स्पिरिचुअल फील्ड में भी ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो कि बहुत ही बहुत ही ज़्यादा बड़े, ये कहूँगी मैं, फ्रॉड्स हैं, बहुत ही बहुत ही गलत लोग हैं, बहुत ही गलत। तो कई लोग जब ऐसे वीक पड़े हुए थे, लो वाइब्रेशनल हो रखे थे और बहुत ही सेंसिटिव हो रखे थे, इमोशनल हो रखे थे, तो कई बार जब वो हेल्प के लिए कई लोगों के पास गए हैं तो वहाँ जाके ना कई लोगों का नुकसान ज़्यादा हुआ है, बल्कि कई लोग तो बड़े ट्रॉमेटाइज्ड भी हुए हैं। जो भी अनुभव हुए जिनके पास वो विश्वास से गए थे और जो भी उन लोगों ने उनके साथ किया, जो भी उन्होंने उनको ठगा या जो भी चीज़ें उन्होंने उनके साथ करी, कई लोग तो बड़े ट्रॉमेटाइज्ड हो रखे हैं। तो यहाँ पर मैं ना एक बात कहना चाहूँगी कि देखो, आपको स्पिरिचुअल एक्सपीरियंसेस हो रहे हैं, इस यात्रा में आप आगे बढ़ना चाहते हैं, है ना, तो इसके लिए आपको सबसे पहले जो है अपने आप को तैयार करना पड़ेगा इस जर्नी के लिए, मतलब इस आध्यात्मिक जर्नी के लिए, ठीक है। मटेरियल लाइफ से रिलेटेड तो आपको ज़िंदगी भर बचपन से सिखाया गया है बहुत कुछ, लेकिन ये जो आध्यात्मिक अनुभव आपको हुए और इस यात्रा में अब आप आगे बढ़ना चाहते हो, स्पिरिचुअल ग्रोथ करना चाहते हो, स्पिरिचुअल प्रोग्रेस करना चाहते हो, तो उसके लिए ना आप इतने हल्के होके, इतना लो वाइब एनर्जी में आगे मत बढ़ो किसी की तरफ। पहले आप अपने आप को जो है मेंटली और जो भी हेल्थ वाइज जो भी गड़बड़ हो रही है सबसे पहले उसको ठीक करो। ये जो आपको इतनी परेशानी हो रही है ये ऐसे ही नहीं हो रही है, जो बेचैनी हो रही है, ये जो तनाव हो रहे हैं, ये ऐसे ही नहीं हो रहे। आपके अंदर शरीर में कुछ गड़बड़ हो रखी है, कुछ डेफिशिएंसीज हो रखी हैं जिसके बारे में मैंने पार्ट वन में बात करी है डिटेल में। कुछ कमी हो गई है, कुछ पोषक तत्वों की कमी हो गई है, कुछ इन्फेक्शंस हो रहे हैं, ठीक है? इतना ज़्यादा जो आप तनाव ले रहे हो, आपके जीवन में जो भी कार्मिक लोग हैं या जो लोग नए आए हैं और उनके बारे में सोच सोच के, सोच सोच के जो जो आप इतना ज़्यादा तनाव में रहते हो, इतना ओवर थिंकिंग इतना स्ट्रेस, ये जो सब कुछ चलता है ना आपके अंदर, इसकी वजह से पता है आपको इतना ज़्यादा कॉर्टिसोल हार्मोन रिलीज़ होता है और ये इतना इतना ख़तरनाक है आपके शरीर के लिए, आपकी हेल्थ के लिए। इसी की वजह से कई लोग जो हैं उनको बड़े सारे प्रॉब्लम्स हो रहे हैं, हेल्थ इश्यूज़ हो रहे हैं, डाइजेस्टिव इश्यूज़ हो रहे हैं, माइंड फॉग हो रही है, बहुत प्रॉब्लम्स हो रहे हैं इसी की वजह से लोगों को। भूल रहे हैं, कम एज है, पच्चीस तीस साल की, कुछ याद ही नहीं रहता, याददाश्त इतनी कमज़ोर हो गई है। क्यों? क्योंकि जो कॉर्टिसोल हार्मोन है ये आपके कई कई चीज़ों को इफ़ेक्ट कर रहा है, आपके इम्यून सिस्टम को इफ़ेक्ट कर रहा है, आपकी हेल्थ को इफ़ेक्ट कर रहा है, आपके माइंड को, आपकी मेमोरी को इफ़ेक्ट कर रहा है। ठीक है? पहले भी कई साल पहले मैंने आपको कई सारे हार्मोन्स के बारे में, केमिकल्स के बारे में बताया था कि जब हम कोई क्रिएटिविटी करते हैं, किसी तरीके की पॉजिटिविटी में रहते हैं, तो कुछ पॉजिटिव केमिकल्स हैं जैसे सेरोटोनिन, ऑक्सीटोसिन, डोपामिन, इनके बारे में खैर मैं पहले बात कर चुकी हूँ। लेकिन आज जो मैं बात कर रही हूँ इस वीडियो में, मैं कॉर्टिसोल के बारे में बात कर रही हूँ। ये हमारे शरीर के लिए ज़रूरी है, लेकिन जिस तरीके की स्थिति में बहुत सारे लोग हैं जो बहुत ज़्यादा तनाव ले रहे हैं, बहुत ज़्यादा अपने कार्मिकों के बारे में सोच सोच के परेशान हो रहे हैं रात दिन, उनकी बॉडी में बहुत ज़्यादा कॉर्टिसोल हार्मोन रिलीज़ हो रहा है और इसी की वजह से उनका इम्यून सिस्टम बहुत वीक पड़ रहा है, उनको डाइजेस्टिव इश्यूज़ हो रहे हैं, उनको माइंड फॉग हो रही है, उनकी मेमोरी बहुत वीक पड़ रही है, उनको कुछ याद नहीं रहता, वो जल्दी जल्दी चीज़ों को भूल रहे हैं। बहुत सारी चीज़ें हैं आपके बॉडी में, बहुत सारी चीज़ें हैं जिन पे इफ़ेक्ट पड़ रहा है और अगर यही सारी चीज़ें चलती रहीं ऐसे ही तो आगे सीवियर लेवल पे बहुत ख़राब कंडीशन हो जाएगी, बहुत ख़राब कंडीशन हो जाएगी। तो ऐसे शरीर के साथ, ऐसे मन के साथ, ऐसी हेल्थ कंडीशन के साथ कई लोग जो हैं वो बस लगे पड़े हैं मेडिटेशन करने में, चक्रास करने में और बस जो स्पिरिचुअल कंटेंट बना रहे हैं उन लोगों से कंसल्ट करने में या फिर जो है आश्रमों में जाने में। ठीक है, आप जाएं, आप करें जो चीज़ें आपको समझ आ रही हैं आप करें, लेकिन उससे पहले आप अपने शरीर को और अपने मन को जो है पहले सही कंडीशन में लेके आएँ। ठीक है, सही कंडीशन में लेके आएँ और इसके लिए आप किसी अच्छे डॉक्टर से कनेक्ट करें, जिसके बारे में मैंने पार्ट वन में बात किया था। कुछ बेसिक चेकअप्स मैंने आपको बताए थे उस वीडियो में। हालांकि जिस डॉक्टर से आप कनेक्ट करोगे, जिसको आप एक्सप्लेन करोगे अपनी स्थिति के बारे में, वो आपको ऑलरेडी सारे चेकअप्स लिख के देंगे और जो भी रिपोर्ट्स आएंगी उसमें देखना आप गड़बड़ निकल के आएगी डेफिनेटली, पर उन्हीं चीज़ों को ठीक करना है और डेफिनेटली डॉक्टर आपकी हेल्प करेंगे।
आपको मदद करेंगे आपको रिकवर होने में। और उस जब आप थोड़े रिकवर हो जाओ ना, उसके बाद आप करो, आप अपनी हीलिंग कराओ, मेडिटेशन करो, या जिस इस तरफ जो आप आगे बढ़ना चाह रहे हो वो चीज़ें करो, एक स्वस्थ शरीर स्वस्थ मन के साथ, ठीक है। ये मत सोचो कि बिल्कुल जैसे मानो किसी की आयरन डेफिशिएंसी है, उसको बहुत बॉडी पेन होता है, उसको थकान होती है, उसको उससे उठा ही नहीं जाता, कोई काम ही नहीं किया जाता, और उसको बहुत सारे कुछ स्पिरिचुअल से अनुभव हो रहे हैं और कई स्पिरिचुअल बातें करने वाले लोगों को वो सुन भी रही है। तो अब वो उसने सुना और वहाँ पे वो लोग गाइड कर रहे हैं कि मेडिटेशन करो, चक्रास करो, ये करो। तो सिर्फ मेडिटेशन करने से, चक्रास करने से उसकी आयरन डेफिशिएंसी जो है, जो उसके शरीर में कमी हो रखी है, वो पूरी थोड़ी ना हो जाएगी। ये सब करके वो फिर से एनर्जेटिक थोड़ी ना हो जाएगी, वो फिर से चलने फिरने थोड़ा ना लगेगी कि बिल्कुल तंदुरुस्त होके। बट कई लोगों का मैंने देखा कि उनको ये भ्रम है, उनको लग रहा है कि जो उनके बॉडी में पेन हो रहे हैं या फिर वो जो बिल्कुल टूटे हुए हैं या जो वो बिल्कुल जो भी उनके साथ अजीब सी स्थितियाँ हो रही हैं हेल्थ वाइज, उनको लग रहा है कि सिर्फ और सिर्फ यही सब करके, पूजा पाठ, जप, मेडिटेशन, यही करके ही वो ठीक होंगे। उनके माइंड में पता नहीं, पढ़े लिखे लोगों के माइंड में ये बात नहीं आ रही है कि मुझे डॉक्टर के पास जाना चाहिए, मुझे ज़रा देखना चाहिए कि क्या कमी मेरे अंदर हो रखी है, क्या डेफिशिएंसीज हुई हैं, क्या प्रॉब्लम चल रही है अंदर माइंड में या शरीर में, क्या प्रॉब्लम हो रही है। इस तरफ तो वो जा ही नहीं रहे हैं, इस तरफ तो वो हेल्प ले ही नहीं रहे हैं, जो कि सबसे पहले उनको यही हेल्प लेनी चाहिए, ठीक है। सबसे पहले यही हेल्प लेनी चाहिए। अगर आप में से किसी की Spiritual awakening हुई है और आपको बॉडी पेन हो रहे हैं, ये हो रहा है, वो हो रहा है, दर्द हो रहा है, थकान हो रही है, उठा नहीं जा रहा, माइंड फॉग हो रही है, याददाश्त कमज़ोर हो रही है, ओवर थिंकिंग चल रही है, कार्मिकों के बारे में आप सोचते रहते हो, दिन भर जो है मानसिक लेवल पे, हेल्थ के लेवल पे जो है आप बस परेशान हो, टूटे पड़े हो, कर लेना आप इस रास्ते पर भी आगे बढ़ लेना, आप कर लेना मेडिटेशंस भी, चक्रास भी, हीलिंग सब कुछ कर लेना, लेकिन पहले आप प्लीज़ डॉक्टर के पास ज़रूर जाएं। और जो पिछले वीडियो में मैंने कुछ बेसिक चेकअप्स बताए थे ना, वैसे तो डॉक्टर वो आपको खुद ही बता देंगे, लेकिन फिर भी जो है जो मैंने बताए थे सीबीसी आप कराएं, है ना, और इसके अलावा जो है vitamin D, B twelve, iron, calcium, cortisol का चेकअप आप कराएं, है ना। तो ये कुछ बेसिक चेकअप्स हैं जिनमें जिनको आप कराओगे उसमें दिखेगा कि क्या क्या प्रॉब्लम है, साफ-साफ दिखेगा। और जो भी कमी है, जो भी प्रॉब्लम है, जो भी इन्फेक्शन है, उनको ठीक कराएं और एक स्वस्थ शरीर, स्वस्थ मन के साथ जो है इस आध्यात्मिक यात्रा में आगे बढ़ें, स्पिरिचुअल ग्रोथ करें, ठीक है। अच्छा, अब एक चीज़ जो इम्पोर्टेंट है जिसके लिए मैंने Part2 video बनाया था, कॉर्टिसोल को समझाने के लिए भी बनाया था, बट एक और चीज़ है कि मानो आफ्टर Spiritual awakening 4D में आके जो है आपको बहुत ज़्यादा हेडेक होता है या बहुत ज़्यादा आपको हार्ट में पेन होता है और आप डॉक्टर के पास गए, उन्होंने आपको कुछ चेकअप्स बोले, आपने कराए, लेकिन रिपोर्ट जो है वो नॉर्मल आ रही है। रिपोर्ट में डॉक्टर बिल्कुल नॉर्मल आ रही है, डॉक्टर कह रहे हैं कि नहीं, आप बिल्कुल ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और आप ऐसे हैरान हो रहे हो कि नहीं, मुझे तो बहुत हार्ट में पेन होता है, मुझे तो बहुत सेंसेशन हो रही है, मुझे अनईजी फील हो रहा है, मुझे बहुत परेशानी हो रही है, लेकिन डॉक्टर कह रहे हैं कि नहीं, आपकी रिपोर्ट जो है वो नॉर्मल आई है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। सो, ऐसी स्थिति में आप क्या करना, आप किसी साइकोलॉजिस्ट की हेल्प लें या फिर आप किसी हिप्नोथेरेपिस्ट या सबकॉन्शियस हीलर की हेल्प लें, ठीक है। आपको वो जो पेन्स हो रहे हैं ना, वो बेसिकली आपके सबकॉन्शियस में पड़े हुए जो इमोशनल पेन्स हैं या कोई ट्रॉमा है या जो अंदर दबे हुए स्ट्रेस है ना, उनकी वजह से ये परेशानी आपको हो रही है, जो कि रिपोर्ट्स में भी निकल के नहीं आ रही है, ठीक है। तो आप ये जो आपको हो रहा है, जो परेशानी आप फील कर पा रहे हो, सेंस कर पा रहे हो, लेकिन वो रिपोर्ट्स में आ ही नहीं रही है, डॉक्टर्स की तरफ से वो नॉर्मल है, बट आप कह रहे हो कि नहीं, मुझे हो रही है दिक्कत, मुझे हो रहा है हार्ट में पेन, या मुझे हो रहे हैं यहाँ पे सेंसेशंस, या मुझे हेडेक हो रहा है बहुत ज़्यादा, तो ये क्यों नॉर्मल आ रहा है? क्योंकि बेसिकली आपके अंदर दबे हुए जो पेन्स हैं वही आप सेंस कर पा रहे हो, वही आप फील कर पा रहे हो, और तीन चार महीने या पाँच महीने के अंदर ये डेफिनेटली मैनिफेस्ट हो जाएंगे बीमारी के रूप में, डिसीज़ के रूप में। लेकिन अभी जब शुरुआत हो रही है, ये बीमारी बनने वाले हैं, ये नेगेटिव इमोशंस ये बीमारी बनने की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है। लेकिन आप उसको फील कर पा रहे हो, आप उसको सेंस कर पा रहे हो, आपको बुरे सपने भी आ रहे होंगे, ठीक है। तो इस चीज़ को, इन नेगेटिव इमोशंस को कि जो कुछ टाइम बाद वैसे भी डिसीज़ में कन्वर्ट होने वाले हैं, इनको आप अपने सबकॉन्शियस माइंड से रिलीज़ करें by subconscious mind healing sessions. किसी भी हिप्नोथेरेपिस्ट की आप हेल्प ले सकते हैं, किसी साइकोलॉजिस्ट की आप हेल्प ले सकते हैं, और इन इमोशंस को आप रिलीज़ करो। जब ये इमोशंस आपके माइंड से रिलीज़ होंगे, जो भी ट्रॉमा है, जो भी सैडनेस है, जो भी दुख आपके अंदर भरा पड़ा है, वो रिलीज़ होगा आपके माइंड से, आपके चक्रास भी क्लीन होगा, आपका सबकॉन्शियस माइंड भी हील होगा, और वो बीमारी जो फ्यूचर में मैनिफेस्ट होने वाली है तीन चार पाँच महीने में, वो नहीं आएगी, वो शरीर से निकल जाएगी पहले ही, ठीक है। तो ये था कुछ ऐसा जो मुझे आपके साथ शेयर करना था इस पार्ट टू वीडियो में। थोड़ी सी और चीज़ें हैं जो रह गई हैं, लेकिन वो मैं भविष्य में आपके साथ शेयर करूँगी पार्ट थ्री में। और जो भी चीज़ें मैंने इस वीडियो में बताई हैं, चाहे वो कॉर्टिसोल हार्मोन्स है या फिर आपके इमोशनल पेन या ट्रॉमास जो कि आपको तकलीफ़ दे रहे हैं, जिनको आप सेंस कर पा रहे हो, फील कर पा रहे हो, लेकिन जो रिपोर्ट्स में जो है शो नहीं हो रहे हैं, रिपोर्ट्स में नहीं आ रहा कुछ, रिपोर्ट्स नॉर्मल आ रही हैं, तो इन नेगेटिव इमोशंस को, इन ट्रॉमास को, इन सैडनेस को, इस हैवीनेस को रिलीज़ कर सकते हो किसी भी अच्छे साइकोलॉजिस्ट या सबकॉन्शियस हीलर की मदद से, ठीक है। आजकल ये चीज़ें मतलब बहुत ईजी हो गई हैं, ठीक है? और बहुत ईजिली थोड़ी सी हेल्प से आप इन सब चीज़ों को अपने माइंड से रिलीज़ कर सकते हो। और जैसे ही आपके माइंड से ये पेन्स, ये सैडनेस, ये ट्रॉमा, ये हैवीनेस रिलीज़ होगी, आप हल्का फील करोगे। जो सेंसेशंस आपको होती थी या जो हैवीनेस आपको फील होती थी, जो पेन आपको फील होता था, वो नहीं होगा, ठीक है? और उसके बाद आप अपने स्वस्थ शरीर, स्वस्थ मन के साथ जो है अपनी अपनी नई शुरुआत करें, अपनी स्पिरिचुअल जर्नी में आगे बढ़ें, बहुत कुछ नया सीखें और नए आयामों को जो है आप एक्सपीरियंस करें, अनुभव करें, आगे बढ़ें, स्पिरिचुअल मटेरियल दोनों ग्रोथ करें, ठीक है? सो that's it दोस्तों, जो भी सेशंस मैं करती हूँ उसकी डिटेल जो है description box and comment box में पिन है। अगर उनमें से किसी सेशन की आपको ज़रूरत है तो आप बुक कर सकते हैं मेरे साथ। Thank you so much, God bless you all, bye bye.